जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। हमारे देश में आरक्षण एक ऐसा मुद्दा है जिसके ऊपर जब भी बहस होगी तब भी तब तब वो बहस बहुत ज़्यादा तीखी हो जाएगी। लेकिन आरक्षण के ऊपर बात करना इसलिए भी ज़रूरी आज की डेट में हो चुका है क्योंकि कहीं ना कहीं आप देखेंगे कि आज की डेट में जो सरकारी नौकरी हासिल करने वाला जो युवा रहता है, कहीं ना कहीं उसके मन में एक जॉब सिक्योरिटी की भावना ज़रूर रहती है। मतलब अगर हम बात करें अभी करंट के एग्जाम्पल की, तो जैसे ही अग्निवीर की घोषणा हुई थी उसके बाद से ही पूरे देश में कई जगहों पर तोड़फोड़ और आगजनी करी गई। क्यों करी गई? वही सभी का कहना था कि हम चार साल देश की सेवा करेंगे लेकिन उसमें जॉब सिक्योरिटी नहीं रहेगी। अब अगर हम देश सेवा की बात कर रहे हैं तो वहाँ पर हम निजी स्वार्थ को तो बीच में रख ही नहीं सकते। मतलब अगर आप सेना में नौकरी करने जाने की बात कर रहे हैं तो वो देश सेवा ही होती है। वो एक तरह का मतलब आप अपनी तरफ से देश के लिए इतना समय दे रहे हैं, इसमें ये चीज़ नहीं आती कि आपको जॉब सिक्योरिटी चाहिए। मतलब एक मानसिकता बता रहा हूँ मैं आपको, सबके अपने अपने कारण हो सकते हैं, लेकिन एक जो मानसिकता होती है मैं उसकी बात कर रहा हूँ। इसके अलावा आज की डेट में हम लोग मतलब जब भी बात करते हैं किसी सरकारी काम की तो हम अक्सर सरकार को कोसते हैं, लेकिन जो दफ्तर में बैठे हुए कर्मचारी रहते हैं उनके बारे में हम लोग कुछ भी बात नहीं करते। मतलब आप देखेंगे, मतलब सीधे तौर पर जो मैं पर्सनल एक्सपीरियंस से मैं बात कर रहा हूँ, या आप अगर बैंक जाते होंगे तो आप भी उस चीज़ को महसूस करेंगे कि आप जब भी किसी सरकारी बैंक जाएंगे तो वहाँ पर आपको इधर उधर भगाते रहेंगे। मतलब आपको समझ में ही नहीं आएगा कि काम आपका कैसे होगा। इवन सरकारी बैंक से अगर आपको लोन भी कराना है तो मतलब आपके पसीने छूट जाएंगे। वहीं आप लोग ये काम एक बार प्राइवेट बैंक में करा के देखें। मतलब अगर आप एक बार प्राइवेट बैंक जाएंगे तो फिर आपको शायद सरकारी बैंक जाने की ज़रूरत महसूस नहीं होगी, या फिर आप सोचेंगे कि वहाँ पर कौन ही दबक के जाएगा। तो आज की डेट में कहीं ना कहीं सरकारी जो कर्मचारी रहते हैं उनके भी काम को मतलब उनके भी काम का आकलन करना ज़रूरी हो गया है। जिस तरीके से प्राइवेट कंपनियों में किया जाता है कि अगर आप काम कर रहे हैं तो ही आप रहेंगे, वरना आपकी सी you tata bye bye कर दिया जाएगा। सरकारी योजनाओं का लाभ जब ज़रूरतमंद तक नहीं पहुंचता है, या फिर ये कहें कि समय पर उनको नहीं मिल पाता है, तो हम लोग सरकार को कोसते हैं कि ये जिम्मेदारी सरकार की थी, लेकिन हमें बात उन कर्मचारियों की भी करनी चाहिए जो रिटायरमेंट का रास्ता देखते देखते गप मारते रहते हैं और फाइलों का ढेर बढ़ता रहता है, बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है और इतना बढ़ जाता है कि फिर आखिर में कहता है इतनी फाइलों को छाटेगा कौन। अच्छा, और जनहित की योजनाओं के बारे में भी लोगों तक समय पर जानकारी नहीं पहुंच पाती, बजाय इन फाइलों में वो योजनाएं दम तोड़ती रहती हैं। योजना का भारी भरकम बजट या तो लैप्स हो जाता है या फिर नौकरशाही उसे तितर बितर कर लेते हैं। अब आप समझ सकते हैं मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ। यूपी सरकार ने हाल ही में एक आदेश पारित किया जिसमें स्पष्ट है कि पचास से ज़्यादा उम्र के अक्षम कर्मचारियों को अनिवार्य सेवानिवृत्ति दी जाएगी। यहाँ वरिष्ठ कर्मचारियों से कोई दुश्मनी नहीं है, उनका अनुभव तो चीज़ों को दुगनी रफ्तार से आगे बढ़ा सकता है। दिक्कत अक्षम या फिर लापरवाह कर्मचारियों से है। अगर इन्हें विदा नहीं किया गया तो नए लोगों, युवाओं का अवसर कैसे मिलेगा? और अगर अनिवार्य सेवानिवृत्ति के भय से इन वरिष्ठ कर्मचारियों में स्फूर्ति आ जाए तो सोने पर सुहागा। इससे अच्छा तो देश के लिए कुछ हो ही नहीं सकता। कई बार देखा गया है कि अच्छी योजनाएं लोगों के पास पहुंचने से पहले ही बंद हो जाती हैं। लोग उसके लिए सरकार को दोषी बताते हैं और सरकार भी एक तरह से उस अच्छी भली योजना को फेल मानकर हमेशा के लिए बंद कर देती है। लेकिन ये सिक्के का एक पहलू है, दूसरा पहलू ना कोई देखना चाहता है और ना सरकार ऐसा कुछ मौका किसी को देती है, क्योंकि सरकार के पास ऐसा कोई मैकेनिज्म ही नहीं। दरअसल ये फाइलों का ढेर लगाए रहने की सरकारी कर्मचारियों की मानसिकता का परिणाम होता है।
और ये मानसिकता आपको हर कहीं मिल जाएगी। आप एक सरकारी और एक प्राइवेट बैंक में खाता भर खुलवा कर पहुँच जाइए, फ़र्क आपको साफ पता चल जाएगा। सरकारी बैंक में जहां आपको जाते ही कम से कम चार से पाँच टेबलों पर घुमा दिया जाएगा, वहाँ पर जाइए या फिर वहाँ चले जाइए, उस टेबल पर जाइए, उनसे बात करिए, यहाँ वहाँ कहकर आपको टरकाया जाएगा। ये कागज़ लाइए, वो कागज़ लाइए, इस लाइन में इस लाइन में लगिए, या फिर लंच टाइम हो गया है, या फिर सबसे आखिरी में कल आइए। आपका दिन भर इसी में खप जाएगा। वहीं प्राइवेट बैंक में आपको जो सामने दिखे उससे आप काम के लिए कह भर दें, वही आपके सारे काम हो जाएंगे। और यही हाल सरकारी दफ्तरों का होता है। आज फला बाबू नहीं आए हैं, फाइल उनकी अलमारी में है, कल आइए। कल जाओ तो जिसने को कुछ बताया था अब वही गायब है। फाइलें तो फाइलें, आदमी भी चक्कर काटता रह जाता है, उस पर भी धूल चढ़ने लगती है। लेकिन इस सरकारी ढर्रे को पसीना नहीं आता। इलाज एक ही है, सरकारी कर्मचारियों के बने रहने का आधार भी उनकी परफॉर्मेंस पर ही देना चाहिए, तभी हालात सुधरेंगे। वरना ये जो एक कंफर्टेबल नौकरी करने वाला जो जुमला है ना कि भाई जॉब सिक्योरिटी है इसमें, वो लोगों की मानसिकता ऑलरेडी आलस में घुसा चुका है। पैसे मिलते रहते हैं, काम चलता रहता है, पता है कोई निकालेगा नहीं, तो फिर कोई काम क्यों ही करेगा, एक्स्ट्रा एफर्ट क्यों ही डालेगा। मेरी इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।